नमस्कार, मैं Ravish kumar. अगर यह जवाब था तो प्रधानमंत्री का जवाब आ गया है। गोदी मीडिया में इस जवाब को हर्षोल्लास के साथ दिखाया जा रहा है। जवाब आने से पहले खबर आई कि लोकसभा की कार्रवाई से rahul gandhi के भाषण के कुछ हिस्सों को निकाल दिया गया है। congress नेता जयराम रमेश ने कहा कि adani और प्रधानमंत्री के संबंधों को लेकर rahul gandhi की टिप्पणी को हटाया गया है। आज लोकसभा में लोकतंत्र का अंतिम संस्कार हो गया। ओम शांति।
You have to say several parts of your speech have been expunged.
Why were my words expunged?
Rahul sir, Rahul sir,
Why do you?
Why were my words expunged?
Yes, that's what. Why do you think your speech was expunged?
Sir Hindi में। Why, why was my words expunged?
Do you object? Do you protest to that?
No, I'm asking why were they expunged?
But but sir, even Prime Minister is saying.
Sir, he, even Prime Minister take your name, sir. Prime Minister said that.
लेकिन bjp के सांसद निशिकांत दुबे के भाषण से भी कई चीजें हटाई गई हैं। rahul gandhi ने प्रधानमंत्री पर जो आरोप लगाए उनमें से बहुत सारे हिस्से हटाए गए हैं। bjp ने उनसे पूछा था कि सबूत दीजिए, अनर्गल आरोप मत लगाइए। तो क्या प्रधानमंत्री ने आज जवाब दे दिया? जवाब से पहले उन्होंने गोदी मीडिया को एक संदेश दे दिया। प्रधानमंत्री ने कह दिया कि modi पर जनता का भरोसा अखबार की सुर्खियों से पैदा नहीं हुआ है। modi पर यह भरोसा टीवी पर चमकते चेहरों से नहीं हुआ है। गोदी मीडिया के लिए यह बयान भारी पड़ेगा। उनके लिए आज का दिन बहुत दुख भरा दिन होना चाहिए। इतनी सेवा की और इनाम यह मिला कि हम आपकी वजह से नहीं हैं। पत्रकारिता का सत्यानाश कर दिया गोदी मीडिया ने, सवाल तक नहीं पूछा और प्रधानमंत्री ने कह दिया कि modi पर जनता का भरोसा टीवी पर चमकते चेहरों से पैदा नहीं हुआ है। प्रधानमंत्री का भाषण क्या सीधा जवाब था? गोदी मीडिया को तो दे दिया उन्होंने, क्या राहुल के सवालों का जवाब था? इसके लिए आपको संसद टीवी पर उनका भाषण सुनना चाहिए। डेढ़ घंटे से ज्यादा चला यह भाषण, मगर इंतजार होता रहा कि अब जवाब आएगा, अब जवाब आएगा। लेकिन प्रधानमंत्री लंबे समय तक 2014 से पहले के दशक में चले गए और उस समय के हालात की चर्चा करने लगे। टू जी घोटाले की चर्चा करने लगे, कोयला घोटाले का जिक्र किया। आज rahul gandhi से आरोपों के लिए सबूत मांगे जा रहे हैं, लेकिन जब 2014 से पहले और इसके चुनाव में विदेशों में काला धन होने के आरोप लगाए जाते थे, जिनके भरोसे सबके खाते में पैसा देने का वादा किया जा रहा था, तब क्या सबूत भी दिया जा रहा था? जब टू जी स्कैम में कई शून्य लगाकर लाखों करोड़ों के घोटाले को मुद्दा बनाया गया, तब क्या सबूत दिए गए? प्रधानमंत्री ने इन घोटालों का जिक्र तो कर दिया, मगर नहीं बताया कि कौन पकड़ा गया, जांच से क्या निकला। क्या सरकार सबूत के साथ बात करती है जो विपक्ष के नेता से सबूत मांग रही है? आप देख रहे हैं Ravish Kumar Official, फेसबुक और यूट्यूब पर आप हमें देख सकते हैं। मगर एक जरूरी सूचना भी है, हम आज भी प्रधानमंत्री के भाषण का वीडियो नहीं दिखा रहे। हमने rahul gandhi के भाषण का भी वीडियो नहीं दिखाया। संसद टीवी से प्रसारण किया जाता है, यह चैनल जनता के पैसे से चलता है, फिर भी यह स्पष्ट नहीं कि इस टीवी से प्रसारित कंटेंट को देश के आम यूट्यूबर दिखा सकते हैं या नहीं। अब जब यूट्यूबर की साख न्यूज चैनलों से ज्यादा है, तब स्पीकर को यह साफ करना चाहिए कि संसद की टीवी के कंटेंट को यूट्यूबर दिखा सकते हैं, यह कॉपीराइट मुक्त है या नहीं। फिलहाल हम प्रधानमंत्री का लोकसभा में दिए गए भाषण का वीडियो नहीं दिखा रहे हैं, जिस तरह से rahul gandhi का नहीं दिखाया था। प्रधानमंत्री के भाषण से पहले ही संसदीय कार्य राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ट्वीट करते हैं कि प्रधानमंत्री का भाषण साढ़े तीन बजे होगा और सबका हिसाब होगा। ऐसा लगा कि rahul gandhi ने adani को लेकर जो आरोप लगाए हैं उन आरोपों का हिसाब होगा, मगर प्रधानमंत्री का भाषण मैनिफेस्टो की तरह कई पन्नों का होता चला गया। प्रधानमंत्री ने जवाब के रूप में गेंद घुमा दी, हर चीज को जनता के भरोसे से जोड़ दिया, कहा कि जनता आपके आरोपों और गालियों पर भरोसा नहीं करती है, ना करेगी। उसे मुफ्त राशन दे दिया गया है, बिजली दे दी गई है, गैस का चूल्हा दे दिया गया है, नल से जल का कनेक्शन दे दिया गया है। वह इन आरोपों पर भरोसा नहीं करेगी, उसके भरोसे से इन आरोपों को गुजरना होगा। प्रधानमंत्री के ये शब्द हैं, कहते हैं कि one nation one ration card, देश भर में कहीं पर भी गरीब से गरीब को भी राशन मिल जाता है। वो आपकी झूठी बातों पर, आपके गलत आरोपों पर कैसे भरोसा करेगा? अध्यक्ष जी, जिस किसान के खाते में साल में तीन बार पीएम किसान सम्मान निधि, ग्यारह करोड़ किसानों के खाते में पैसे जमा होते हैं, वो आपकी गालियों पर विश्वास कैसे करेगा? जो कल फुटपाथ पर जिंदगी जीने के लिए मजबूर था, जो झुग्गी झोपड़ियों में बसर करता था, ऐसे तीन करोड़ लोगों को घर मिले हैं, उनको तुम्हारी गालियां, तुम्हारी झूठी बातों पर भरोसा क्यों होगा? नौ करोड़ लोगों को मुफ्त गैस का कनेक्शन मिला है, वो आपके झूठ को कैसे स्वीकार करेगा? ग्यारह करोड़ बहनों को शौचालय मिला है, वो आपके झूठ को कैसे स्वीकार करेगा? पचहत्तर साल बीत गए, आठ करोड़ परिवारों को जल से नल से जल का कनेक्शन मिला, वो माताएं तुम्हारी झूठ, तुम्हारी गालियों को कैसे स्वीकार करेंगी? आयुष्मान भारत योजना से दो करोड़ परिवारों को मदद पहुंची है, जिंदगी बच गई है उनकी, मुसीबत के समय modi काम आया, तुम्हारी गालियों को कैसे स्वीकार करेगा? आपकी गालियां, आपके आरोपों को इन कोटि-कोटि भारतीयों से होकर गुजरना पड़ेगा, जिन्हें दशकों तक मुसीबतों में जीने के लिए तुमने मजबूर किया था।
कमोबेश प्रधानमंत्री के यही शब्द हैं, ये जवाब होता है। आरोप लगे हैं adani पर और गिनाने लग गए कि जनता को क्या-क्या दिया। यह तो अजीब तर्क है। adani समूह पर भ्रष्टाचार और फ्रॉड के आरोप लगे हैं, नियमों को बदलकर एयरपोर्ट देने के आरोप लगे हैं, जाँच एजेंसियों के सहारे दबाव डालकर कथित रूप से एयरपोर्ट देने के आरोप लगे हैं, उनके साथ राजनीतिक संबंधों के आरोप लगे हैं और जवाब आता है कि जनता को गैस का चूल्हा दे दिया, आयुष्मान कार्ड दे दिया। जब जनता का ही समर्थन सबसे अंतिम है तब तो जाँच एजेंसी से लेकर कोर्ट का कोई मतलब नहीं रह जाता। क्या प्रधानमंत्री ने इनकी भूमिका को खारिज नहीं कर दिया? adani समूह को लेकर जो रिपोर्ट आई है, लगता है कि प्रधानमंत्री की नजर में उसका कोई मतलब नहीं रहा, क्योंकि जनता का वोट modi को मिलता रहा है 22 साल से। बहुमतवाद का यह छिपा हुआ तर्क आज सामने आ गया। इसी तर्क के प्रति लोकतंत्र के तमाम चिंतकों ने चेतावनी दी है और इसी बहुमतवाद को खतरनाक बताया है कि अगर जनमत को ही अंतिम मान लिया जाए तो फिर जवाबदेही खत्म हो जाती है और इसी बहुमत के नाम पर लोकतंत्र खत्म कर दिया जाता है। इतिहास में हजारों घटनाएँ हैं। इस तर्क से तो कोर्ट के फैसले को भी मानने से सरकार इनकार कर सकती है कि जनता का भरोसा हासिल है, जिन्हें गैस दिया है उनका वोट मिल गया है, तो हम यह फैसला नहीं मानेंगे। क्या यह संदेश दिया जा रहा है इस तरह के जवाब से? आज लोकसभा में सत्ता पक्ष की तरफ से modi modi होता रहा, विपक्ष की तरफ से adani adani होता रहा। आज का भाषण देश याद रख सकता है कि इसमें जवाब दिया गया है या गरीब जनता को याद दिलाया गया है कि इतना कुछ दे दिया गया है, उसे याद रखो, बाकी कुछ याद मत रखो। क्या आरोप लगे हैं याद मत रखो, क्या इन आरोपों से मतलब निकलता है इससे मतलब मत रखो। तो वह जनता कैसे जान पाएगी कि मॉरिशस से चलने वाली किसी बेनामी शेल कंपनी का adani समूह से क्या रिश्ता है? इस तरह के आरोप लगे हैं। इन कंपनियों में किसका पैसा है, उसे गैस का सिलेंडर मिला है, तो क्या इन सवालों के जवाब भी सिलेंडर के साथ दिए गए हैं? क्या बिजली के कनेक्शन के साथ यह भी बताया गया है कि 10 साल के भीतर कोई कंपनी कई सौ गुना कैसे तरक्की कर लेती है, अपने बूते करती है या राजनीतिक संबंधों से करती है? इसका जवाब क्या आयुष्मान भारत के कार्ड के पीछे लिखा है? क्या अब से मुख्यमंत्री भी अपने ऊपर लगे आरोपों का यही जवाब देंगे कि जनता से पूछ लो, हमने उसे मंगलसूत्र दे दिया है और उसका वोट हमें मिल गया है? इस तरह से आज प्रधानमंत्री ने भ्रष्टाचार के आरोपों का जवाब नहीं दिया, बल्कि आरोपों को कुचल दिया कि अब ऐसे आरोपों की जवाबदेही की जरूरत नहीं रही।
जब तक जनमत है, आरोपों की जवाबदेही जनता पर है, हमारे ऊपर नहीं है। प्रधानमंत्री की तरफ से इन आरोपों को लेकर जांच की बात हो सकती थी, मगर नहीं हुई। आश्वासन तक नहीं मिला। मगर ब्रिटेन से एक सूचना है, आपको बताना चाहता हूं। लाइव मिंट ने आज एक खबर प्रकाशित की है। लिखा है कि लंदन की कंपनी एलारा कैपिटल और adani समूह के कथित संबंधों को लेकर जांच हो रही है। यहां तक लिखा है कि adani समूह पर नजर रखी जा रही है। ब्रिटेन की नियामक संस्था फाइनेंशियल कंडक्ट अथॉरिटी जांच कर रही है। अखबार लिखता है कि एलारा कैपिटल पर जो आरोप है उनका संबंध ब्रिटेन से बाहर की गतिविधि से है, फिर भी इस पर नजर रखी जा रही है। मिंट ने लिखा है कि यह खबर सूत्रों के हवाले से छापी गई है। लाइव मिंट ने यह भी लिखा है कि वह इसे स्वतंत्र रूप से सत्यापित नहीं कर सकता है, ना हम कर सकते हैं। एक फरवरी को ब्रिटेन के पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के भाई जो जॉनसन ने इसी कंपनी के बोर्ड से इस्तीफा दिया था। congress पार्टी adani प्रकरण को लेकर अभियान चला रही है। इस अभियान का नाम है हम adani के हैं कौन। इसके तहत रोज प्रधानमंत्री से कुछ सवाल पूछती है। प्रधानमंत्री के भाषण से पहले congress ने आज फिर कुछ सवाल किए। उन सवालों का जवाब भाषण में नहीं मिला। सवाल यह था कि adani समूह को 2019 में छह के छह एयरपोर्ट दे दिए गए 50 साल के लिए। 2021 में मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट को संदिग्ध परिस्थितियों में adani समूह को दिया गया। 2006 में यूपीए की सरकार ने जीएमआर और जीवीके ग्रुप को दिल्ली और मुंबई एयरपोर्ट के ऑपरेशन का कॉन्ट्रैक्ट दिया था 30 सालों के लिए, इस शर्त के साथ कि हर समूह को एयरपोर्ट के मामले में अनुभवी कंपनियों के साथ साझेदारी करनी होगी। दोनों ही केस में जीएमआर टेंडर में आगे निकल गया, लेकिन तय हुआ कि दोनों जगह पर एक ही कंपनी को टेंडर नहीं मिलेगा, क्योंकि इससे प्रतिस्पर्धा कम हो जाती है। congress के इस जवाब का संबंध bjp के आरोप से है। जब rahul gandhi ने आरोप लगाया कि नियमों को बदलकर adani समूह को 50 साल के लिए 6 के 6 एयरपोर्ट दे दिए गए, जबकि उनके पास कोई अनुभव नहीं था। 10 दिसंबर 2018 को नीति आयोग का तर्क था कि टेंडर में आने वाली इस कंपनी के पास तकनीकी क्षमता नहीं है, इससे गुणवत्ता से समझौता हो सकता है। congress ने अपने पत्र में 22 अप्रैल 2018 की मीडिया रिपोर्ट का हवाला दिया है कि प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से नीति आयोग और आर्थिक मामलों के मंत्रालय को निर्देश दिया गया कि रियायत देने के लिए मॉडल बनाइए, तब नीति आयोग के इन सुझावों को नजरअंदाज क्यों किया गया। congress ने अपने पत्र में यह भी लिखा है कि जिस दिन नीति आयोग ने आपत्ति दर्ज की, डीईए ने सुझाव दिया कि किसी भी एक कंपनी को दो एयरपोर्ट के ठेके नहीं दिए जाने चाहिए, फिर भी adani समूह को ठेका दिया गया। उम्मीद थी कि प्रधानमंत्री अपने आज के भाषण में इन बातों को लेकर जवाब देंगे, जांच की बात करेंगे, दूध का दूध वाटर का वाटर होने का भरोसा दिलाएंगे। तो याद दिला दिया उल्टा कि जनता को सिलेंडर दिया है, बिजली का कनेक्शन दिया है, उसका भरोसा उन्हें मिल गया है। rahul gandhi ने अपने भाषण में श्रीलंका का उदाहरण दिया, अन्य देशों का उदाहरण दिया कि प्रधानमंत्री के दौरे के साथ या उनके दौरे के बाद में adani समूह को ठेका मिला है, तो इसका जवाब प्रधानमंत्री इस तरह से देते हैं और कहते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि भारत कमजोर हो रहा है, भारत की कोई सुनने को तैयार नहीं, भारत का कोई वजूद नहीं रहा। अब क्या कह रहे हैं कि भारत इतना मजबूत हो गया है कि दूसरे देशों को धमकाकर फैसले करवा रहा है। पहले यह तो तय करो भाई कि भारत कमजोर हुआ है या मजबूत हुआ है। इस तरह से प्रधानमंत्री के भाषणों में सवालों के जवाब नहीं थे। वे खुद पर ले गए कि modi पर आरोप लगाए जा रहे हैं, खुद को पीड़ित बताने लगे जैसा कि पहले से करते रहे। आरोप लगाने वालों के बारे में कहा कि वे निराशा में डूबे हुए लोग हैं। राहुल के आरोपों का जवाब तो नहीं आया, लेकिन modi सरकार ने अपनी सरकार की तमाम योजनाओं को गिना डाला। ऐसा लगा कि वे जोरदार भाषण के नाम पर जोर जोर से बोले जा रहे थे ताकि उसकी शोर में adani समूह को लेकर लगे आरोप सुनाई ना दें और पीछे चले जाएं। प्रधानमंत्री ने यूपीए के समय की महंगाई का तो जिक्र किया, मगर अपने कार्यकाल के दौरान महंगाई के लंबे दौर का जिक्र नहीं किया। नहीं बताया कि उनके दौर में जब जनता पेट्रोल सौ रुपए लीटर दे रही थी, तब क्या modi के दौर में महंगाई कम हो गई थी। उज्ज्वला योजना का नाम लिया, मगर नहीं बताया कि इस योजना के बाद भी गैस के सिलेंडरों के दाम कितने बढ़ गए हैं। तो इस तरह से उनका भाषण खत्म होता है। कह सकते हैं कि उनका भाषण राष्ट्रपति के अभिभाषण के आसपास घूमता रहा। adani को लेकर उठे आरोपों के जवाब लोकसभा के भीतर से नहीं मिले। प्रधानमंत्री ने आलोचना की तारीफ की, लेकिन आलोचनाओं को गाली भी कह दिया। आज के भाषण को ध्यान से सुनिए तो समझ आ जाएगा कि कैसे आलोचना को जरूरी बताते हैं और उसी भाषण में आलोचना को आरोप और गाली भी कहते हैं, बल्कि आरोपों और गालियों का साथ-साथ इस्तेमाल करते हैं। जैसे आरोप का मतलब गाली और गाली का मतलब आरोप है, जबकि दोनों में बहुत अंतर है। प्रधानमंत्री जांच की बात नहीं करते हैं, बल्कि कहते हैं जनता का भरोसा है। और यह भरोसा क्यों है? क्योंकि सिलेंडर दे दिया है और बिजली का कनेक्शन दे दिया है। प्रधानमंत्री कहते हैं, यह उनके ही शब्द हैं, कि नौ साल आलोचना ने आरोपों में गवा दिए, आरोपों गाली गलौज के सिवा कुछ नहीं किया। और हाल यह है कि चुनाव हार जाओ तो ईवीएम खराब, चुनाव हार जाओ तो आयोग को गाली दे दो, कोर्ट में फैसला पक्ष में नहीं आया तो कोर्ट की आलोचना कर दो, अगर भ्रष्टाचार की जांच हो रही है तो जांच एजेंसियों को गाली दो, अगर सेना पराक्रम करे, शौर्य दिखाए तो नैरेटिव जन जन के अंदर विश्वास पैदा करे तो सेना की आलोचना, सेना को गाली दे दो।
यह जवाब बताता है कि प्रधानमंत्री के पास कोई जवाब नहीं है। प्रधानमंत्री भूल गए कि कई बार कोर्ट ने यह फैसला दिया है कि उनके सरकार के समय दौर में जांच एजेंसियों ने फर्जी आरोप लगाकर लोगों को महीनों जेल में डाले हैं, इसलिए इन एजेंसियों की आलोचना की जाती है। प्रधानमंत्री ने इसे गंभीर बताने की जगह गाली के रूप में पेश कर दिया। क्या प्रधानमंत्री के इस बयान से यह संकेत नहीं निकलता है कि वे जांच एजेंसियों की इन करतूतों के साथ खड़े हैं? क्या इन करतूतों और कारनामों की आलोचना गाली है? विपक्ष से ज्यादा खुद कोर्ट ने कई बार इन जांच एजेंसियों की आलोचना की है। क्या आप इसे गाली कहेंगे? rahul gandhi ने आरोप लगाए कि मुंबई एयरपोर्ट का ठेका जीवीके समूह से लेकर adani समूह को दिया गया। इस काम के लिए जांच एजेंसियों का इस्तेमाल हुआ। उम्मीद थी कि प्रधानमंत्री इसका तो जवाब दे देंगे, मगर योजनाओं के नाम पढ़ने लग गए। इस उम्मीद में कि कुछ जवाब आएगा, हमने जीवीके ग्रुप और मुंबई एयरपोर्ट के अधिग्रहण से संबंधित उस समय की खबरों को छानना शुरू कर दिया था। उसका सार संक्षेप बताने की अनुमति चाहते हैं। जीवीके समूह से जुड़ी तमाम खबरें 2020 और 2021 के अखबारों में छपी हैं। जून जुलाई 2020 में सीबीआई और ईडी ने जीवीके ग्रुप के दफ्तर और घर में छापे डाले। चेयरमैन जीवीके रेड्डी, उनके बेटे संजय रेड्डी और 9 दूसरी कंपनियों के खिलाफ धोखाधड़ी और फोर्जरी का केस दर्ज किया गया। इल्जाम था कि इन्होंने 705 करोड़ रुपए की चोरी की है। मई 2021 में ईडी ने एक स्पेशल कोर्ट में जीवीके ग्रुप, एमआईएएल यानी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के एमडी संजय रेड्डी और अन्य लोगों के खिलाफ पहली चार्जशीट पेश की। इन पर 500 करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप लगाया। जुलाई 2021 में खबर आती है कि adani एयरपोर्ट होल्डिंग ने जीवीके एयरपोर्ट डेवलपर में, डेवलपर लिमिटेड में अंठानवे प्रतिशत की हिस्सेदारी ले ली है। इस समय तक adani समूह ने एमआईएएल के मैनेजमेंट पर पहले ही कंट्रोल कर लिया था, जो कि मुंबई एयरपोर्ट को मैनेज कर रहा था। इसी एमआईएएल में जीवीके का 50% से अधिक हिस्सेदारी थी उसकी। जब यह सब हो जाता है तब सितंबर 2021 में खबर आती है कि पीएमएलए स्पेशल कोर्ट ने संजय रेड्डी और 6 अन्य लोगों को जमानत दे दी है। rahul gandhi के आरोप के बाद यही संजय रेड्डी adani के एनडीटीवी से कहते हैं कि हम पर मुंबई एयरपोर्ट को बेचने के लिए adani ग्रुप या किसी और ने कोई दबाव नहीं डाला। कहा कि हम पर कर्जा बढ़ गया था, इसलिए पैसे जुटाने की कोशिश की, मगर नाकाम रहे। अब ध्यान से सुनिए, जिस संजय रेड्डी पे और उनके ग्रुप पर 500 से लेकर 700 करोड़ की हेराफेरी के आरोप हैं, उनकी इस बात को rahul gandhi के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है कि उन पर दबाव नहीं डाला गया। तब क्या संजय रेड्डी 700 करोड़ के घपले के आरोपों को स्वीकार कर रहे हैं? तब जाकर कोर्ट से कह दें कि वो दोषी हैं। इंडियन एक्सप्रेस के प्रणव मुकुल और अनिल शशि ने जनवरी 2021 में एक रिपोर्ट छापी।
उस रिपोर्ट को एक्सप्रेस ने ताजा विवाद के बाद फिर से छापा। इस रिपोर्ट में लिखा है कि एक समय पर adani ग्रुप मुंद्रा में एक प्राइवेट एयर स्ट्रिप चलाया करता था, लेकिन मात्र दो साल में यह देश के एयरपोर्ट का सबसे बड़ा प्राइवेट डेवलपर बन गया। यह वित्त मंत्रालय और नीति आयोग के विरोध के बावजूद हुआ। दोनों ने 2019 में हुई बिडिंग के संदर्भ में अपने विरोध ऑन रिकॉर्ड रखे थे। इन आपत्तियों को दरकिनार कर adani को एयरपोर्ट दिया गया। किसी भी प्रधानमंत्री को कायदे से इन प्रश्नों का जवाब देना चाहिए था, मगर भारत के प्रधानमंत्री अपनी सरकार की योजनाओं के नाम गिनाने लग गए। क्या किसी भी गंभीर राजनेता को इन बातों के प्रति चिंतित नहीं होना चाहिए? इसके बजाय प्रधानमंत्री कहते हैं कि जनता को गैस का सिलेंडर दे दिया, बिजली का कनेक्शन दे दिया, उसका भरोसा उन्हें हासिल है और जो आरोप है उसे जनता के टेस्ट से गुजरना होगा। तो क्या खुद प्रधानमंत्री को अपनी जांच एजेंसियों पर भरोसा नहीं? अगर है तो जांच की बात कर देते, ना कि जनता के भरोसे पर जवाबदेही डालते। rahul gandhi ने कहा कि अगर मित्र नहीं थे तो जांच की बात कर सकते थे।
पूछा है आपके साथ कितनी बार गए हैं, वहां कितनी बार मिले हैं, तो सिंपल से सवाल थे, जवाब नहीं दिया।
प्रधानमंत्री के, के भाषण पर आप क्या सोचते हैं? आपने जो सवाल पूछे थे, स्पेसिफिक सवाल पूछे थे, जवाब मिला आपको?
उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है। Are you satisfied with the Prime Minister's
जवाब मिला आपको?
No, I am not satisfied, but it reveals the truth.
Hindi Hindi में।
ये मतलब स्पीच से सच्चाई दिखती है कि अच्छा, इंक्वायरी की बात नहीं हुई।
हाँ।
अगर मित्र नहीं है तो ये कहते ठीक है मैं इंक्वायरी करा देता हूं। इंक्वायरी की बात नहीं हुई। डिफेंस इंडस्ट्री है, वहां पे शेल कंपनीज हैं, बेनामी पैसा घूम रहा है, उसके बारे में प्रधानमंत्री ने कुछ नहीं कहा। तो मतलब क्लियर है कि प्रधानमंत्री उनकी रक्षा कर रहे हैं, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं।
आपके आपके भाषण को एक्सपंज किया, उसको आप क्या कहते हैं?
हाँ, नहीं वो तो ठीक है, मतलब मेरा कहना है कि ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, हिंदुस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर का मामला है। प्रधानमंत्री को ये कह देना चाहिए ठीक है हम इंक्वायरी करेंगे, चेक कराएंगे क्या है इसमें, बहुत बड़ा घपला है, मगर वो भी नहीं बोला। तो जरूर वो उनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं समझता हूं, मतलब उसका उसका कारण भी है।
प्रधानमंत्री ने विपक्ष पर निराशा में तलखी के आरोप लगाए तो उनके भाषण में भी निराशा और हताशा के तत्व नजर आ रहे थे। उन्होंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से स्टडी कराने की बात का मजाक उड़ाया या तंज किया, आप जो भी कहें, लेकिन क्या उन्हें नहीं पता कि अमेरिका की कई यूनिवर्सिटी में 2014 के बाद उनके कार्यकाल को लेकर किस तरह की बातें हो रही हैं? rahul gandhi ने अपने भाषण में कहा कि राजनीतिक संबंधों से कोई कितनी तरक्की कर सकता है, इस पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी को स्टडी करनी चाहिए। प्रधानमंत्री याद दिला रहे हैं कि हार्वर्ड में स्टडी हो चुकी है।
बीते वर्षों में एक स्टडी हुई है, उसका टॉपिक है the rise and decline of India's Congress party. और मुझे विश्वास है भविष्य में congress की बर्बादी पर हार्वर्ड नहीं, बड़े-बड़े विश्वविद्यालयों में अध्ययन होना ही होना है। अब जल्दी से आप भी रिसर्च कीजिए कि अमेरिका के विश्वविद्यालयों में, आपकी बात कर रहा हूं, modi राज के समय के किन सवालों को लेकर रिसर्च हो रहे हैं, तो आपको जवाब मिल जाएगा और प्रधानमंत्री को पसंद नहीं आएगा। आज का भाषण अगर अभिभाषण पर था तो वहां तक ठीक है, लेकिन अगर किसी भी तरीके से उसे adani समूह पर लगे आरोपों का जवाब बताया जाता है तो वह ठीक नहीं लगता है। आज प्रधानमंत्री ने adani को सारी संस्थाओं से ऊंचा कर दिया एक तरह से। अब adani पर आरोप सही है या गलत, आप उस जनता से जाकर पूछिए जिसे गैस का सिलेंडर मिला है और बिजली का कनेक्शन मिला है। क्या आप इस जवाब को जोरदार जवाब कह सकते हैं या जोर जोर से दिया गया भाषण कहेंगे कि हम जवाब नहीं देंगे? जनता जवाब देगी। प्रधानमंत्री के भाषणों में पुराने भाषणों की झलक मिल रही थी। मेरे हिसाब से आज देश को जवाब के नाम पर लंबा भाषण तो मिल गया, मगर उस लंबे भाषण से जवाब नहीं मिला। नमस्कार, मैं ravish kumar.